अगर सपने तुम्हारे हैं तो उसे पूरे भी तुम ही करोगे। ना हालात आपके हिसाब से चलेगा और ना ही लोग। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं sonpari आज फिर से आपके पास एक छोटी सी कहानी के साथ आई हूँ। बहुत ही प्यारी सी कहानी है, सुनिएगा ज़रूर। एक राजा अपनी प्रजा के परीक्षा के लिए एक सड़क पे बड़ा सा पत्थर ला के खड़ा कर देता है, बड़ा सा पत्थर रखवा देता है और राजा पीछे झाड़ी के पीछे छुप जाता है और देखता है कि आखिर कौन ऐसा लोग है, कौन सा ऐसा इंसान है इस पत्थर को हटाता है। बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत सारे लोग इस पत्थर से किनारे से गुजर जाते हैं। बहुत सारे लोग राजा को गालियाँ देते हैं, कैसा राजा है, पत्थर रखवा दिया, पत्थर हटा नहीं सकता। बहुत सारे लोग बहुत तरह तरह के बातें बोलते हैं। बहुत सारे लोगों को तो पत्थर से प्रभाव ही नहीं पड़ता, वो चुपचाप अपने रास्ते से निकल लेते हैं। तभी वहाँ एक किसान आ रहा होता है। किसान उस पत्थर को हटाने की कोशिश करता है, बट वह हटा नहीं पाता है। वह दोबारा कोशिश करता है, वह फिर भी नाकामयाब रहता है। तीसरी बार वह फिर से कोशिश करता है और वह बार कामयाब हो जाता है। जहाँ से वह पत्थर उठाता है, वहाँ पास में एक थैला पड़ा हुआ मिलता है, जिसमें सोने के सिक्के होते हैं और उसमें एक लेटर होता है, पत्र होता है। और पत्र राजा ने दिया था और उसमें लिखा हुआ होता है, यह तुम्हारे लिए ही है, मैं तो अपनी प्रजा की परीक्षा ले रहा था। ये कौन सबसे अच्छा प्रजा है जो सिर्फ अपने लिए ना सबके लिए सोचता है, तुम्हारा राजा। तो यह कहानी हमें यही सिखाती है कि हमारे लाइफ में भी कहीं ना कहीं एक पत्थर रूपी अड़चन है जिसे हमें सुलझाना है, एक समस्या है जिसे हमें सुलझाना है। अगर अगर हम उस पत्थर को हटा लेते हैं तो हम अपनी ज़िंदगी में सब कुछ प्राप्त कर लेते हैं। तो उस पत्थर को हटाने के लिए कोशिश करना है, मेहनत करना है, कर्म करना है, बाकी सब ऊपर वाले पर छोड़ दीजिए। अंत में हम यही कहेंगे, ऊपर वाले के आशीर्वाद के साथ, खुद की मेहनत के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा जिससे इतिहास बन जाए। धन्यवाद।